हेलो फ्रेंड्स आपका सीमा खत्री कीचन में स्वागत है आज हम बनाने वाले हैं बेसन के चीले चीले बनाने के लिए हमें इन इन समानों के ज़रत होगी एक प्याज जो मैंने काट लिया है एक तमाटर काट लिया है दो हरीमच मैंने काट लिया है आधी कटोरी से भी कम धही एक शिमला मिर्च जो मैंने बारिक-बारिक काट लिए हरा धनिया और एक कटोरी बेशन चीले बनाने के लिए हम बैटर तयार करते हैं एक कटोरी बेशन आदी कटोरी धाई आदी चमच पिसा हुआ धनिया आदी चमच से भी कम हल्दी आदी चमच नमक आदी चमच से भी कम लाल मिर्च आदी चमच काली मिर्च पिसी हुई थोड़ा थोड़ा पाने डालके बैडर को मिक्स कर लेंगे और इसका थोड़ा पतला घोल तयार करेंगे शिमला मिर्च कटी हुई प्याज कटी हुई टमाटर कटी हुई हरे मिर्च कटी हुई हरा धनिया कटा हुआ थोड़ा पाने डालके से घोल लेंगे अच्छी तरह से बैटर हमारा तयार हो चुका है अब 10 मिनट पे लिए से ढखके रख देंगे 10 मिनट हो चुके हैं और बैटर को में इतना ही पदला रखना है चल्दी अचीले बनाना शुरू करते हैं अब बैटर को डालने के बाद गैस को में पिलिंग पे करते हैं अब चीले को हम पल्टेंगे और साइड में थोड़ा थोड़ा ओली डालेंगे देखे चीला हमारे दूसरी साइड से भी सिख चुका है और चीला हमारे बिल्कुल अच्छी तरह तयार हो चुका है आप इसी तरह सारे चीलों को बनाएं देखे फ्रेंड्स मेरे बेसंद के चीले बिल्कुल तयार हो चुके हैं अगर मेरी वीडियो पसंद आये तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब प्लीज जरूर करें, धन्यवाद